आपको BSSC में हो, बीपीएसएससी में हो, बीपीएससी में हो, यूपीएससी में हो, जो हमारे दोस्त ओएसडी में है जो हमको इंडिकेट कर देते हैं कि ऐसी बात है। अगर ये लड़कों का आरोप है तो मैं स्पष्ट कर देता हूं कि आज के बाद मैं किसी तरह की कोई बात परीक्षा से संबंधित नहीं बोलूंगा। अभी भी आवाज उठा रहा हूं कि 1.1% रिजल्ट देने का कोई तुक नहीं है और आयोग कह रहा है कि इस तरह का कहीं कोई प्रावधान नहीं है। तो मैं आयोग से यह जानना चाहता हूं कि क्या साढ़े सात साल में परीक्षा संपन्न करने का प्रावधान है? बच्चों को बर्बाद कर दिया आपने, जिसकी बहुतों की उम्र खत्म हो गई, बहुत बहुत दूसरे दूसरे नौकरी में चले गए, बहुत धंधा पानी शुरू कर दिया। कुछ बच्चों को मैं जानता हूं जिन, जिनकी अकाल मृत्यु भी हो गई। मैं बच्चों के लिए था, बच्चों के लिए हूं और बच्चों के लिए रहूंगा। और रही क्लर्क से कलेक्टर, सिपाही से एसपी तक, तो 25 साल में इतने बच्चों को मैंने पैदा किया है जो अलग अलग जगह पर ऑफिसर के रूप में पदस्थापित पदस्थापित हैं। बच्चों की मांग है कि नॉन टाइपिंग का ढाई परसेंट दीजिए और टाइपिंग का दो परसेंट दीजिए। आयोग ने जो किया है वो गलत किया है। 1.1% किसी भी दृष्टिकोण से न्यायोचित नहीं है।
नमस्कार, आप देख रहे हैं The India Top, मैं हूं Aadesh Puri. BSSC कल छात्रों के द्वारा घेराव किया गया कि इंटर स्तरीय में काउंसलिंग का जो संख्या है वो ढाई गुना किया जाए, काउंसलिंग का डेट घोषित किया जाए, लेकिन अंततः वही हुआ जो आयोग चाहता था। पहले से ही खबरें चली कि 1.1 गुना को ही बुलाया जाएगा काउंसलिंग के लिए, और काउंसलिंग का डेट जब आयोग समझेगा कि सही समय आ गया है तो उसमें दिया जाएगा। तैयारियां चल रही हैं। रहमान सर हैं, सबसे पहले रहमान सर ने ही ये घोषणा किया था कि 1.1 गुना ही बुला लड़कों को कॉल किया जाएगा काउंसलिंग में। अब छात्रों का ये कुछ वर्ग है जो ये आरोप लगा रहे हैं कि रहमान सर के कहने के कारण ही आयोग ने ऐसा किया। हमारे साथ खुद रहमान सर हैं, इन्हीं से पूछ लेते हैं कि क्या सच्चाई है, क्या बात है। सर, छात्रों का कहना है कि आपने ये वीडियो करके बोला कि इतना परसेंट लोग को ही बुलाया जाएगा 1.1, और वही आयोग मान लिया और वही चीज़ हो गया।
बहुत बड़ी हंसी की बात हो रही है कि बच्चे नासमझ हैं और जाहिर सी बात कि इतने सम, लंबे समय के बाद, जो साढ़े सात साढ़े सात साल के बाद जो परीक्षा हो रही है, तो एक बात मैं स्पष्ट रूप से आपसे पूछना चाहता हूँ कि अगर आयोग मेरे कहने पर 1.1 रिजल्ट दे रहा है तो फिर आयोग से तो मैं सात साल से चिल्ला रहा हूँ कि आयोग का क्लियर कीजिए, क्लियर कीजिए, क्लियर कीजिए, क्लियर कीजिए, क्लियर कीजिए। ये बच्चे मूर्ख हैं जो इस तरह की बात सोचते हैं कि गुरू रहमान 25 साल से पढ़ा रहा है और 25 साल पढ़ाने क्रम में कितने आईएएस, आईपीएस, कितने डिप्टी कलेक्टर निकल गए हैं जो कि ओएसडी के रूप में कहीं ना कहीं विद्यमान है। मैंने बच्चों के प्रति, बजरंगबली सामने खड़े हैं, बच्चों के प्रति केवल और केवल अपना ए, मुझे बर्दाश्त नहीं हुआ और जब मुझे पता चला कि 1.1 देगा तो मैंने वीडियो बनाकर डाल दिया था कि ताकि बच्चों के मन में ये बात आए कि बच्चे ये वन पॉइंट वन गलत हो रहा है और वैसी परिस्थिति में बच्चा विरोध करे। और सबसे बड़ी बात मैं आपको बता दूं आदेश कि मेरा न-, मेरे पास नंबर भी उस बच्चे का मैंने मोबाइल सेव भी किया है कि सचिव ने बच्चों को एक बार बच्चे गए थे आयोग में मिलने, तो सचिव ने कहा था कि ढाई परसेंट नॉन टाइपिंग का और, और दो परसेंट आपको टाइपिंग का लेंगे।
दो गुना, हाँ।
तो निश्चित रूप से ये इस ये जो बात मैंने वन पॉइंट वन परसेंट बोला था, तो मैं यूपीएससी के बारे में भी जानकारी रखता हूँ, क्योंकि यूपीएससी में भी हमारे स्टूडेंट्स हैं। मैं बीपीएससी के बारे में भी जानकारी रखता हूँ, मैं सीजीएल के बारे में भी जानकारी रखता हूँ, एनडीए और सीडीएस के बारे में भी जानकारी रखता हूँ, और मैं बच्चों के हित में इस तरह की आवाज़ें उठाता हूँ। लेकिन अगर कोई कुछ बच्चे इस तरह का एलिगेशन करते हैं कि रहमान सर बताना छोड़ दें, तो वो बच्चे नहीं हैं, वो किसी ना किसी कोचिंग वाले के द्वारा ये मोटिवेट किए गए बच्चे हैं। निश्चित रूप से मुझे पता चली थी और पता चलेगा भी तो सबसे पहले हमको चलेगा, क्योंकि हमारे बहुत सारे दोस्त उसमें ओएसडी के रूप में हैं। आपको BSSC में हो, बीपीएसएससी में हो, बीपीएससी में हो, यूपीएससी में हो, जो हमारे दोस्त ओएसडी में है, जो हमको इंडिकेट कर देते हैं कि ऐसी बात है। और मैं उठता हूं और आपको यूट्यूब पर बच्चों को बोल देता हूं कि वन पॉइंट वन जाएगा, लेकिन हमसे पहले भी चल रहा था कोई, कोई कि वन पॉइंट वन वन जाएगा, वन पॉइंट वन जाएगा, लेकिन जब बच्चों को, बच्चों में सुगबुगाहट आ गई तो मैंने अपना वीडियो हटा दिया कि बच्चे अब कम से कम।
सर, सर एक और आरोप भी है, सर एक और आरोप भी है कि उनका कहना है कि आपका जो है आयोग में जान पहचान है और आयोग आपके माध्यम से लड़कों का राव चाव जानना चाहते हैं कि 1.1 बोल के देखते हैं क्या होता है।
अगर ये लड़कों का आरोप है तो मैं स्पष्ट कर देता हूं कि आज के बाद मैं किसी तरह की कोई बात परीक्षा से संबंधित नहीं बोलूंगा। आयोग से मेरा गठजोड़ रहता तो हमारे घर में बेरोजगारों की फौज लगती, फौज रहती। ये बड़ लड़के मूर्खता वाली बात कर रहे हैं और वन पॉइंट वन परसेंट वाली बात मैंने उठाकर बच्चों के हित में किया था। अभी भी आवाज़ उठा रहा हूं कि वन पॉइंट वन परसेंट रिजल्ट देने का कोई तुक नहीं है और आयोग कह रहा है कि इस तरह का कहीं कोई प्रावधान नहीं है। तो मैं आयोग से यह जानना चाहता हूं कि क्या साढ़े सात साल में परीक्षा संपन्न करने का प्रावधान है? बच्चों को बर्बाद कर दिया आपने, जिसकी बहुतों की उम्र खत्म हो गई, बहुत बहुत दूसरे दूसरे नौकरी में चले गए, बहुत धंधा पानी शुरू कर दिया। कुछ बच्चों को मैं जानता हूं जिन, जिनकी अकाल मृत्यु भी हो गई। तो ऐसी परिस्थिति में आयोग ये सब नहीं देख रहा है और कह रहा है कि वन पॉइंट वन परसेंट के अतिरिक्त कहीं डेढ़ गुना हो, कहीं का एविडेंस दो। तो कहीं का एविडेंस तो ये भी देना चाहिए आयोग को ना कि साढ़े सात साल में कोई परीक्षा हुआ उसका भी एविडेंस आयोग दे। मैं बच्चों के लिए था, बच्चों के लिए हूँ और बच्चों के लिए रहूँगा। और रही क्लर्क से कलेक्टर और सिपाही से एसपी तक, तो पच्चीस साल में इतने बच्चों को मैंने पैदा किया है जो अलग अलग जगह पर ऑफिसर के रूप में पदस्थापित पदस्थापित हैं। और जब भी हमको सूचना मिलेगी छात्र के हित के लिए तो मैं बोलूंगा।
जो चंद बच्चे जो बोल रहे हैं वे वास्तव में एग्जामिनी नहीं है, वो किसी के द्वारा थोपे गए हैं। लेकिन मैं माननीय अध्यक्ष बी BSSC से, माननीय सचिव BSSC से, माननीय मुख्यमंत्री बिहार सरकार से कहना चाह रहा हूं कि साढ़े सात साल तक आपने बच्चों के साथ खिलवाड़ किया है, तो वैसी परिस्थिति में आपका हक बनता है, नैतिक कर्तव्य बनता है, प्रजातंत्र की मांग है, बच्चों की मांग है कि नॉन टाइपिंग का ढाई परसेंट दीजिए और टाइपिंग का दो परसेंट दीजिए। आप साढ़े सात साल लटकाए रहे, उसके बावजूद भी अगर सीट खाली रह जाएगा तो आप दूसरे में जोड़ दीजिएगा। ये गुंडागर्दी का एक्सट्रीम है। एक भी सीट खाली रह गया Aadesh Puri, तो मैं बता दे रहा हूं आपके चैनल से कि बच्चों के साथ विश्वासघात होगा और इसके लिए 100 परसेंट माननीय मुख्यमंत्री और माननीय BSSC आयोग के अध्यक्ष और सचिव उत्तरदायी होंगे, क्योंकि हठधर्मिता से प्रशासन नहीं चलता है, हठधर्मिता से आपको प्रजातंत्र नहीं चलता है और हठधर्मिता से बच्चों की कैरियर नहीं बनेगी। इसलिए मेरा डिमांड स्पष्ट रूप से है कि ढाई प्रतिशत नॉन टाइपिंग में ढाई ढाई गुना ढाई गुना आपको नॉन टाइपिंग में और दो गुना आपको टाइपिंग में बुलाइए, ताकि सीट तेरह हजार एक सौ चालीस है तो तेरह हजार एक सौ चालीस में जाए।
ढाई गुना सर।
और रही बात की पता चलने की, तो पता हमको ये भी चलता है कि हमारे अरुणाचल प्रदेश का सेना अब कहाँ जाने वाला है, क्योंकि हमारे कमांडेंट भी वहाँ पर है, वो भी जाने वाला है। लेकिन उससे हम वो बात सामने नहीं लाता हूं क्योंकि देश की गरिमा की बात है। और ये बात मैंने सामने इसलिए लाया था कि बच्चे ही हमको कहे थे कि सचिव ने कहा है कि ढाई गुना नॉन टाइपिंग का और टाइपिंग का दो गुना हम देंगे। और उसके बाद जब एक गुना एक का 1.1 पर हमको पता चला तो मुझे बर्दाश्त नहीं हुई और मैंने तमाम बच्चों का चेहरा देखने के पश्चात तुरंत से वीडियो बनाकर वीडियो बनाकर डाला ताकि बच्चे में जोश आवे, जुनून आवे और आयोग से मांग करें। आयोग से उन लोगों ने मांग किया, आयोग ने जो किया है वो गलत किया है। 1.1 परसेंट किसी भी दृष्टिकोण से न्यायोचित नहीं है। हाँ, इस तरह का कोई उदाहरण कहीं और नहीं है, लेकिन साढ़े सात साल में परीक्षा कंडक्ट कराने का भी उदाहरण कहीं और नहीं है।
सर छात्र भी उदाहरण तीन दे रहे हैं। मैं आपको स्टेनो जो है BPSSC, उसमें 133 सेट के लिए 333 को बुलाया गया है डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन के लिए। फिर से आपको BTSSC Bihar technical service commission और एक और एग्जाम है उसका तीन तीन एग्जाम्पल दे रहे हैं। लेकिन सबके बीच में सर आपको बताएं कि काउंसलिंग कब से शुरू होगा, ये सबसे बड़ा प्रश्न है।
काउंसलिंग देखिए, अब तो हमको BSSC पर, BSSC पर, बीपीएसएससी पर, इस सब सिपाही पर, सिपाही के ऑफिसरों पर विश्वास उठने लगा है। विश्वास हमको उठने लगा है कि लोग कहते हैं कि बता देते कि फलाना तारीख से काउंसिलिंग एकदम शुरू हो जाएगा। क्योंकि मैं बच्चों के बारे में पूछता हूँ, मेरे पास बच्चे हैं, पूछता हूँ तो जितने भी ओ कि इतना शुरू हो जाएगा, इतना शुरू हो जाएगा। लेकिन आप याद रखिए कि पंद्रह सितंबर क्रॉस नहीं करेगा, पंद्रह सितंबर क्रॉस नहीं करेगा और सितंबर लास्ट लास्ट होते होते इस साढ़े सात वर्षीय योजना का पटाक्षेप होगा और बहुत बेरोजगारों के घर में चूल्हा जलेगा, क्योंकि वो बेरोजगारी की सीमा को तोड़ चुके होंगे। लेकिन मेरा रिक्वेस्ट, एकमात्र रिक्वेस्ट कि ढाई गुना नॉन टाइपिंग में दीजिए, दो गुना टाइपिंग में दीजिए। मत भूलिए कि पांच साल बाद परिवर्तन होता है और परिवर्तन के कारक ये युवा होते हैं। मेरी उम्र वो नहीं रही और कुछ समस्या भी है, कुछ बीमारी है जिस कारण मैं रोड पर नहीं जाता हूं, लेकिन मैं जानना चाहता हूं माननीय मुख्यमंत्री से कि आप किस तरह का अत्याचार कर रहे हैं। छात्र राजनीति के आप उपज हैं। बीपीएसएससी, BSSC के अध्यक्ष महोदय और सचिव महोदय को पता नहीं है कि साढ़े सात साल में परीक्षा हो रहा है। अगर इसमें सीट खाली रह गया तो आप वाहवाही लूटने का प्रयास करेंगे। चूल से चूल हिल जाएगी। बच्चे एक हो, बच्चे इधर उधर की बात पर ध्यान ना दें, क्योंकि अगर हम लोग की बात आयोग मानने लगा तो मेरी सबसे पहले डिमांड है आयोग से कि जितना जल्दी हो गए हो सके काउंसलिंग का डेट निकाले और इनका काउंसलिंग कराए। जो कि ये बच्चे, बच्चे तो नहीं है, बच्चे तो हो ही नहीं सकता इस तरह की बात बोले, क्योंकि गुरू रहमान अरुणाचल प्रदेश में हमारा सैनिक कितना सौ किलोमीटर, कितना किलोमीटर आगे बढ़ा, इसकी भी जानकारी गुरू रहमान को पता चल जाती है। तो ये तो 1.1 पर आएगा या कितना पाएगा, इसकी जानकारी हमको चलेगी। और उसी आधार पर मैंने बच्चों को कहा था कि बच्चों को मैंने कहा, बच्चों ने चिल्लाना शुरू कर दिया और पहली बार देखे कि नौ सौ लाइक में है तो 2000 डिसलाइक में है और सबने कह दिया दलाल, तो मैंने उसको वीडियो को भी हटा दिया। लेकिन बच्चों तक ये आवाज़ पहुंचाने में मैं सफल हो गया कि आयोग की मंशा आपके प्रति ठीक नहीं है, सरकार की मंशा आपके प्रति ठीक नहीं है। 1.1 देने से सीट खाली रह सकती है, इसलिए आप लोग आवाज उठाइए। लेकिन मेरा कहना यह भी है कि हिंसात्मक रूप से उठाई गई आवाज को दबा दिया जाता है, कुचल दिया जाता है, उसमें आपकी स्थिति खराब होगी, दो चार केस भी हो जाएगा तो फिर साढ़े सात साल केस के लिए आप लड़ते रहिएगा। तो वैसी परिस्थिति में माननीय मुख्यमंत्री से, माननीय अध्यक्ष BSSC से, माननीय सचिव BSSC से मैं यही रिक्वेस्ट करूंगा कि आप अगर मेरी बात मानते ही हैं तो मेहरबानी करके हाथ जोड़ रहे हैं आपसे, जबकि आप लोग हाथ जोड़ने लायक नहीं है, कि आप ढाई गुना नॉन टाइपिंग में और दो गुना टाइपिंग में दीजिए।
तो ये रहमान सर थे और सारा कन्फ्यूजन का खेल था। सर, हम पहले भी आपको बताए थे कि सर को जानकारी मिली, वो शेयर किए, लेकिन कुछ लोग इसे उल्टा ले लेते हैं और सर ने आज क्लियर कर दिया कि जो भी मुझे जानकारी आती है उसे मैं शेयर करता हूँ, उसे निगेटिव लेने की ज़रूरत नहीं है। ये आपकी जानकारी के लिए होता है, आगे की योजना के लिए होता है, क्योंकि सर का कहना है कि छात्रों के ही साथ उनके स्वार्थ जुड़ा हुआ है, उनके साथ ही उनका संबंध है, उनके ही हित के लिए वो सारा काम करते हैं। तो फिलहाल अब देखने वाली बात है कि काउंसलिंग का डेट कब आता है और कितना संख्या रहता है। हालांकि ये कहा गया कि एक हफ्ता बाद बैठक होगी तो उसमें बात रखा जाएगा कि दो से ढाई गुना कैंडिडेट को बुलाया जाए। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आए लाइक शेयर कर और हमारे चैनल The India Top को सब्सक्राइब जरूर कर लें। धन्यवाद।